एक किताब जो लिखना आप अपने आप में ही बहुत बड़ा काम होता है और इसमाई से नहीं आती है पर तुभों का दर्द जाती है दर्द समझती है और एक अतिहासिक किताब इन्हों ने लिखी है आप में पिर्ति बगार जीसे कमगादी वो आये और इस किताब पर उस्ति नहीं है अब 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 कहती थी सुच्वन सिंग जी एवं स्टेज पर बैटे हुए सभी इन्हों ने सबसे इस पर फोड़ी दी रौश्की राओं लिए अनुभव कैसा रहा आइडिया कैसे आया काम कैसे किया मेरे एक पॉब्लिक मीटिंग चल रही थी सेही निकोवाल बिकुल बॉर्डर पे अधिया कि मेरे नांकी हर्जगाओं में और यह बजूर्ग बैठे हुए हमारे सभी दो बादे बड़ी रट्वी में आर्ली में का रेदूविशन है वह राक और हमको वह कुछ पर इन्हें यह कुछ जान का रही है अधिया स्वाल है यह मैंने अधिया स्वाल है यह मैं आपसे जारा कुछ महीं कहूंदा मैं यह दूरूर कहूंदा आज यहां करें मुझे दाती तोर पर और मेरी आज़गा में इस कुछी हुई है कि आप लोग धरम से बादे हैं हमने पोट कर्णर ने कि कश करें दजय करें भी आज हमके लातों में आये हमें कैसे जमीने बिली कैसे के मगा में आए कुंछ बूक थे हैं आज हम कहा हाता राखा, पुरे बोछ चाहदों देशी हो दीया, कि हम लोगों ने कित्नी मालगी ऐसे हाद कहा होते हैं, लेकिन यह सर्दार्म नी बजा से देखे, यह अपी मालगी बजा से अभी जिमिशों मज़ेकर हो रहां था. आपको को देखता है, अपरी एक साथ हमारे आएप्या दोएंगे, देल में हर्पें दाइट लेनी है परसिनलिकी, और मेरे बुजोरोगत, मुआशाई, प्राहा देरे, ताई बहुत जादा हुद्या, मैं कुछ भूलागा थाई, सेर्फ़ करा दोड़ा कुछ जदो इसेरी कामनों शुरू करिए, पहला रब्दा नाउट जाएगी, एर दुणा किया पर दम दम दरूद कुछ करिएगी, पले दोड़ा हूं पे पाढ़े देगे, गंडी बंगन आदी आजाएगी, बुलबुल बाढ़के, चैजिये बादेगे, देगे, आजिस्तिवित है जाएगी, गंडी बंगना देगे, युँञ्वू जाएगी, इसेरी क्योंके जतारी के वो क्याएगी, ठंकिश घंश पांक स्कुर्णाएगी, गांधके, शुत्यत्यांजेख ँटेफरे देगे, चैजवूइपा एण च्टायार, सिट्यत जाना साथ, जाको यहां तुनके दर्शिम्हां पहली बार्थाराऊं। माहीं मेरे दूज्वों ने इस रंस्ता को सीचुट चाहिए पाहिनाँ ब्याहां तो तिना साइग्ड उबद प्यास्ती इस नाहीं बाई शुट्वर्क, सज्ज्य पस्ते बैकियां। मेरे दूजर के सार्याना बोत अनवादियां इनना जोंग इन दिनां पेचर अजी कार कर गे और साधा इनना आई सुनूग जीता आज जीतियायो अजी पूरी संस्ता जबियत वादिया अबाई देखियो सामने शक्रिव जीतिय को इनना आई शक्रिव जीतिको सामने पापाइदर देखियो सामने मेरे से सांस पना करो सामने देखू कोई सेलिब्रेशन नहीं थी यह कि श्रद्धांजली समारो था जो उन विस्थापितों को समर्पित था जो 1947 में पीयोजे के एरिया से चाहे वो मुझफराबादी थे यहां फिर पुंचिये थे यहां फिर मीरपूरिये लोग थे जो 1947 में विस्थापन हुआ था जिनका और आ कि अपनी इस मंच पर आकर मैं यह पुस्तक रिलीज करूं जिसका नाम है काफिला और इसका पार्ट वन रिलीज हुआ है अभी और पार्ट टू जल्दी रिलीज होगा और तब तक कोशिश मेरी यह भी रहेगी कि इस बुक को अभी हिंदी में रिलीज किया गया है और जल् प्लत शब्द है स्टोरी जो मेरे लिए स्टोरी है वो शायद किसी बुजूर्ग की पूरी जिंदगी की दास्तान थी और बड़ी ही दर्द भरी दास्तान थी बड़ा इमोशनल टच दिया गया है बिल्कुल ओरिजिनल है अधेंटिंटिंग इंफर्बेशन है जो उस समयन वर्ग को प्रेरना देने का काम किया है इस पुस्तक के द्वारा क्योंकि युवा कहीं भटक गये हैं या वो नशे चिट्टा या शराब या फिर 5G इंटरनेट में लगे रहते हैं तो इस इन परिवारों की जो तीसरी चौथी पीडी है वो अपना इतिहास भूल चुकी है तो एक प्रयास है मेरा छोटा सा उनके लिए कि अपना इतिहास चानी है और इतिहास चान कर ही आप अपने भविशे का निर्पान कर पाएं जी ये अच्छली क्योंकि ये जो बॉर्डर बेल्ट है यहां मैं गलत नहीं कहूंगी कोई 55% जो है वो लोग जो है विस्थापित हैं और इनको जागरू करना बहुत जरूरी था अब देखिए यहां लोग जो है विस्थापित वो ब्रह्मन भी हैं राजपूत भी हैं शिडियूल कास्पी रादरी के हैं जाट हैं ये लोग कभी एक जुट नहीं हुए और इसलिए इनका कहीं न कहीं डॉक्यमेंटेशन जो काम था वो कभी होई नहीं पाया तो एक चोटा सा प्रयास का प्रयास था मेरा इन सभी लोगों को इकठा करना एक मंच के तले चाहे वो किसी भी कास्ट के हैं पर रिफ्यूजी जो हैं अब रिफ्यूजी यहां गरत चब्द हैं इसको डिस्प्लेश्ट परसंस और अपने उन शहीदों को उन लोगों को एक श्रद्धांजली इनकी तरफ से दी गई जो लोग इनके परिवारों से वहां से यहां नहीं आ पाए नहीं मैं नहीं कह सकती कि विस्थापितों को इनसाफ मिलना था जो मिल चुक है लड़ाई बहुत लंबी है इनके साथ बहुत नाइं